लोकसभा 2024 के चुनावों से पहले कांग्रेस और बीजेपी तो एक दूसरे के ऊपर हमला कर ही रही है, लेकिन छोटे दलों की राजनीति भी एक अहम मोड़ लेते हुए दिखाई पड़ रही है, क्योंकि इससे पहले छोटे दलों ने यानी कि भाजपा के अलावा और कांग्रेस को छोड़ करके अन्य दलों ने भी अलग-अलग राज्यों में अपनी भूमिकाओं को निभाने के लिए और साथ ही चुनाव जीतने के लिए कई अहम कदम उठाए थे। अब इसको लेकर के कांग्रेस, जो कि एक बड़ी पार्टी है और केंद्र की विपक्ष पार्टी है, इसने अपने आप को फिर से एक बार यह साबित कर दिया है कि चाहे विपक्षी दलों की मीटिंग में कोई भी बड़ी बात हुई हो, पर फिर भी राज्य में होने वाले चुनाव को लेकर के वह हर एक सीट पर चुनाव लड़ने को तैयार है। अब आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर के पटना में विपक्षी दलों की बैठक को 24 घंटे भी नहीं बीते हैं कि बंगाल प्रदेश के कांग्रेस के प्रमुख mamata banerjee पर तीखा हमला बोला है। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष अधीर रंजन चौधरी ने शनिवार को साफ कर दिया है कि बंगाल में आगामी लोकसभा चुनाव कांग्रेस और वामदल मिलकर तृणमूल कांग्रेस के खिलाफ लड़ेंगे। वहीं कांग्रेस गठबंधन पंजाब और दिल्ली में आम आदमी पार्टी को शामिल करने के पक्ष में नहीं है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता प्रताप सिंह बाजवा ने आम आदमी पार्टी को भाजपा की टीम भी बता दिया है। केवल इतना ही नहीं, बंगाल प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष ने दावा किया है कि ममता को अब समझ में आ गया है कि राजनीति किधर जा रही है, इसलिए वह राहुल गांधी के सामने पटना गई थी। चौधरी ने कहा कि लोकसभा चुनाव में कांग्रेस और वामदल बंगाल में तृणमूल के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे। चोर और अपराधियों की हम कोई बात नहीं सुनना चाहते हैं। ममता अब एक आभासी सीएम है, वर्तमान सीएम खोका बाबू है। अब तक कांग्रेस ममता को सड़ी हुई लगती थी, अब लगने लगा है कि भविष्य कांग्रेस का है, इसलिए अभी भी उन्होंने कांग्रेस को मानना शुरू कर दिया है। चौधरी ने यह भी कहा कि राष्ट्रीय स्तर पर कुछ भी हो, लेकिन बंगाल में कांग्रेस कभी भी ममता का नेतृत्व में नहीं चलेगी। कांग्रेस भाजपा को हराने के लिए लड़ रही है और राहुल ने भारत यात्रा करके दिखा दिया है कि कांग्रेस क्या कर सकती है। इन सभी के साथ ही पटना में विपक्षी दलों की मीटिंग के बाद पंजाब की राजनीति भी गर्मा गई है। कांग्रेस गठबंधन ने आम आदमी पार्टी को अपने पक्ष में शामिल नहीं करने का रुख साफ कर दिया है। नेता प्रतिपक्ष प्रताप सिंह बाजवा ने आम आदमी पार्टी पर जुबानी हमला बोलते हुए यह कहा है कि उन्होंने भाजपा की बी टीम को अपने रास्ते में नहीं आने दिया है। उनका कहना है कि गठबंधन में आम आदमी पार्टी शामिल होगी या नहीं, इस पर आखिरी फैसला पार्टी हाईकमान को लेना है। हालांकि उन्होंने यह साफ जरूर कर दिया है कि अगर दिल्ली और पंजाब में आम आदमी पार्टी से समझौता होता है तो इससे कांग्रेस को ही नुकसान होगा। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता प्रताप सिंह बाजवा का कहना है, आम आदमी पार्टी ने 2014 में दस्तक दी थी, उस समय भी दिल्ली में कांग्रेस ने आम आदमी पार्टी का समर्थन किया था, लेकिन उसका नतीजा बिल्कुल विपरीत हुआ। पार्टी पूरी तरह से दिल्ली में खत्म हो गई है। ऐसे में हालात ये हैं कि पंजाब में, क्योंकि पंजाब में पार्टी नंबर 2 पर है और मुख्य प्रतिद्वंदी है, अगर आम आदमी पार्टी और कांग्रेस में समझौता हो गया तो इससे जनता के बीच गलत संदेश जाएगा। जहां तक दिल्ली की सरकार के खिलाफ लगाए गए अध्यादेश का मामला है तो उस पर फैसला मानसून सत्र में लिया जाना है और अभी उस पर फैसला लेने की बात उचित नहीं है।
इसके अलावा अब इन दोनों ही दलों की आपस में हो रही लगातार झड़प के बीच में भाजपा मजे ले रही है। बंगाल के वरिष्ठ भाजपा नेता और नेता प्रतिपक्ष शुभेंदु अधिकारी ने कहा है कि बंगाल में कुश्ती चल रहा है और पटना में दोस्ती की जा रही है। यहाँ कार्यकर्ता खून बहा रहे हैं, जबकि पटना में नेता आपस में दोस्ती कर रहे हैं। शुभेंदु अधिकारी ने यह भी कहा कि पश्चिम बंगाल में कांग्रेस और मकपा तृणमूल की बी टीम है, वहीं तृणमूल व मकपा कांग्रेस की बी टीम है, जबकि केरल में कांग्रेस बनाम मकपा की लड़ाई है। उन्होंने कहा, जनता सब समझ रही है और आने वाले चुनाव में उसे पता है कि वोट किसे देना है। जाहिर तौर पर शुभेंदु अधिकारी का निशाना सभी छोटी बड़ी पार्टियों का है जो कि केंद्र सरकार के खिलाफ लगातार अपने आप को एकत्रित करने की प्लानिंग कर रही है। फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया के साथ ही चुनाव से जुड़ी हुई हर एक अपडेट्स और खबर पाने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए SPN9news।